And welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है agriculture adda247 में। राधे राधे सभी को। आज आ, हम लोग जो चीज़ें करने वाले हैं ये तो बातें हम बाद में करेंगे, लेकिन पहले ये बताओ आपका प्री का एग्ज़ाम कैसा हुआ। बहुत सारे बच्चों से मेरी मुलाकात भी हुई है, बहुत सारे बच्चे हमें मिले भी, ठीक है, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। आज हो सकता है एक शाम को हम आपके सामने एक वीडियो शेयर करेंगे जिसमें बच्चों की जुबानी रही है कि भाई पेपर हमने जो दिया है वो कैसा रहा है और कितनी कट ऑफ जा सकती है और कितने कितने एवरेज अटेम्प्ट रहे हैं। तो जल्दी से शेयर करेंगे हम आपके साथ में वो भी। और अब ये क्लास जो आप देख रहे हो मंथन, आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट होने वाली है मैं आप सिर्फ दो शब्दों में बताऊंगा। आपका 15 से 20 क्वेश्चन IBPS AFO में इस मंथन से मिलने वाला है और मैं गारंटी देता हूं बिल्कुल। और तुम भी देख लेना दोस्त, जिस दिन पेपर दोगे ना मेंस का 28 29 तक, तुम्हें खुद लग जाएगा कि इस क्लास से तुमने क्या चीजें सीखा है। मैं सीधे स्क्रीनशॉट आपको शेयर करूंगा, मैंने जितनी चीजें सिखाई है ना दोस्त, बस अब टाइम आ गया रिवीजन करने का। बेहतरीन रिवीजन, रोज नए क्वेश्चंस, रोज नया डिस्कशन हम आपके सामने लेके आएंगे। टेस्ट पेपर चाहो टेस्ट पेपर करो, डिस्कशन जितना चाहो उतना कर लो, लेकिन मैं चाहता हूं आप एक बार सारी चीजों को कर लें। हम आपके सामने वन शॉट भी लेके आएंगे, जैसे अभी एपीकल्चर का लेके आए थे, वैसे सेरीकल्चर, लैक कल्चर, मशरूम का, फॉरेस्ट्री का, इंजीनियरिंग का, फिजियोलॉजी का, सबका लेके आएंगे, नो डाउट। लेकिन आपको सबसे ज्यादा है ईमानदारी दिखाने की जरूरत अब। तो शुरू करते हैं आज के सेशन को। Good evening to all of you my champions, जल्दी से शुरू करिए। और हाँ, हैप्पी न्यू ईयर अगेन। कल हमारे जो दोस्त, मतलब हमारी जो फैमिली, मेरी फैमिली आप ही हैं, तो उनसे कल थोड़ी कम मुलाकात हो पाई, कल थोड़े सेशंस नहीं हो पाए, ठीक है। कल तो एक तारीख थी ना, तो एक तारीख को तो सबको मस्ती करनी थी, खैर कोई नहीं। अब लेकिन अपने सेशन कंटिन्यूअसली होने वाले हैं और आप सबको बहुत बेहतरीन तरीके से जुड़ना है अपने जोश के साथ में। अपना सारा जितना भी आपके पास दिमाग है, जितना भी आपके पास टाइम है, लगा दीजिए आप किसमें, पढ़ाई में, ठीक है। <laughs> अब एग्रीकल्चर को बेहतर करना है, समय आ चुका है। प्रैक्टिस सेट अब मेंस के लिए हम लोग लगाना शुरू कर दिए हैं। इसमें सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन रहने वाले हैं, चाहे वो कोई भी हो, apiculture, sericulture, lac culture, mushroom, fisheries, engineering, सब कुछ आप देखने को मिलेगा इसमें, ठीक है। तो अगर आप नए हैं, पहले तो मैं बता दूं चैनल को सब्सक्राइब करना है आपको, ठीक है। राइट हैंड कॉर्नर पे आपके पास में जो लाल वाली बटन है उसको लीजिएगा और आप जो भी चाहें वो करें उसके साथ में। इसके बाद में आप टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, हमें भी फॉलो कर सकते हैं यार <laughs> हमसे बतियाने के लिए, ठीक है। कोई दिक्कत है, कभी कोई समस्या है, आप हमसे बात कर सकते हैं सारे विषयों पर, ठीक है। ये हमारा ऐप है जिसे आप डाउनलोड करेंगे daily quizzes, subject wise quizzes और करंट अफेयर के लिए। बाकी आपके सामने बहुत सारी चीजें आती रहेंगी। ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन देख रहे हो ना दोस्त, एकदम नए नए तुम्हें देखने को मिलने वाले हैं। पहला क्वेश्चन ही एकदम नया है। पहले तो ई नाम कॉल सेंटर का नंबर पूछा हमने, अगर कोई बेनिफिशरीज फार्मर करना चाहे तो उसके लिए ई नाम का कॉल सेंटर नंबर क्या होगा, जल्दी से बताएंगे, क्योंकि आपको बहुत अच्छे से एक नंबर तो याद होता है, ठीक है। किसान कॉल सेंटर, ये ई नाम कॉल सेंटर है दोस्त, इसका बताओ। उसका तो 1551 याद है ना, 1551, हाँ, इसका बताओ जल्दी से।
सही उत्तर देने वाले को भाई ना हमारी तरफ से दो मुख से हमारे फूल उन्हें मिलेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल। मृत्युंजय कह रहे हैं सर माई क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन बताओ। अच्छा लास्ट डे पे हमने एक क्वेश्चन के गलत आंसर दे दिया और मैंने उसे बाद में चेक किया। हमने ये पूछा था कि मैक्सिमम हाइब्रिड्स किसके थे, ठीक है। तो हाइब्रिड्स दोस्त मेज के थे, किसके थे? मेज के। हमने सबसे ज्यादा हाइब्रिड जो है मेज के बनाए। एरिया वाइज अगर पूछे कोई कि एरिया में सबसे ज्यादा हमारी कौन सी क्रॉप लग रही है, ठीक है, हाइब्रिड्स में, ट्रांसजेनिक में, तो दोस्त वो हमारी आती है कौन सी? सोयाबीन। और हमने शायद उसका आंसर सोयाबीन लगा दिया उस टाइम, मैंने पढ़ा बाद में तो मेरे को खुद लगा कि यार ये आंसर ऐसा होगा, ठीक है। एक बार चेक कर लीजिए उसे। आंसर दे रहे हैं हैप्पी न्यू ईयर भाई <laughs> सुमन, बिंद्रेश, सभी को। कुछ बच्चे बी आंसर दे रहे हैं, गलत है। कुछ बच्चे सी आंसर दे रहे हैं ना, वो भी गलत है। बताओ। हाँ मेज होगा, बिल्कुल सही है। हाँ हाँ गलत हो गया था मृत्युंजय। आंसर, कोई आंसर सही नहीं है अभी तक। आंसर होगा डी। क्या होगा? डी। अट्ठारह सौ, दो सौ सत्तर, दो सौ चौबीस, जीरो दो सौ चौबीस। तो याद कर लीजिएगा 224, क्या है? 224। तो दोस्त ये हमारा इनाम कॉल सेंटर है, आपसे बहुत बार पूछा गया है किसान कॉल सेंटर, तो हो सकता है इस बार आपसे इनाम कॉल सेंटर पूछ लिया जाए। कृपया करके आपको क्या कर लेना है, रट लेना है, ठीक है। हो गया ना गलत, पहला क्वेश्चन गलत करा दिया ना। <laughs> कर, हाँ सर करा दिए, पहला क्वेश्चन गलत हो गया। तो अब चलिए आगे, इसका क्वेश्चन का आंसर तो डी हो गया। अगला क्वेश्चन ये, hollow heart, hollow heart of the groundnut, groundnut का हॉलो हार्ट किससे कॉज होता है? जल्दी से आंसर देंगे। फंगस से, boron deficiency, zinc, pod borer या फिर नन ऑफ these. Answer दो जल्दी से, आंसर चाहिए सर, गलत बहुत करवा देते हैं। हाँ 224 ऐसे ही याद रखेंगे। 2 2 4, 2 2 कितना होता है? 4। ये इनाम करता है, <laughs> ठीक है, इनाम चाहता है कि हम दो रुपए दो रुपए जोड़ के आपके 4 रुपए कर दें, एक एक रुपए के जोड़ के 11 नहीं करता है ये। इनाम चाहता है कि दो दो रुपए जोड़ के हम आपके 4 कर दें, कोई फायदा है नहीं, लेकिन फिर भी चल रही है मंडियां, क्या ही है, ठीक है। नया ही क्वेश्चन है सब। <laughs> भूमिका, पलक, आकांक्षा, सुमन, अर्चना, भूमिका, अभिनव, कांता, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आंसर क्या हो जाएगा? कह रहे सर जी इसका आंसर तो पता है, बी हो जाएगा, बोरान की डिफिशियंसी, बिल्कुल सही है भाई। अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, होलो हार्ट की, तो ग्राउंड नट में जो होलो हार्ट होता है वो किससे होता है? बोरान की डिफिशियंसी से होता है। अगर नहीं देखा तो दोस्त हम आपको दिखाते हैं, ये है होलो हार्ट। कहोगे सर जी ये मूंगफली में है कि मूंगफली के दाने में? भैया ये मूंगफली के दाने में होलो हार्ट है, ठीक है ना, अंदर देख रहे हो ना, ये बोरान की डिफिशियंसी से है, नॉर्मली पीनट्स जिसे हम लोग बोलते हो, ठीक है, मूंगफली। दोस्त इसमें बीच में क्या खाली हो जाता है, खाली दिल है ना, यही है फॉलो हार्ट। चलो भाई आगे आ जाओ। आगे ये रहा क्वेश्चन। देखो एक क्वेश्चन ये बहुत आता है फॉरेस्ट्री से। पहले तो मैं फॉरेस्ट्री की टर्मिनोलॉजी आपके सामने लेके आना चाहता हूं एक दिन अभी पूरी की पूरी, कि टर्म्स के माध्यम से आपको बहुत ज्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। पहले तो ये बता दो, agro forestry system involving the integration of fruit tree with pasture is known as, उसे हम लोग क्या नाम देंगे? आंसर गलत नहीं होना चाहिए। हर्षिता, सीयूईटी पीजी वाली होगी, आज नहीं हुई थी। आज रीजन ये था, आज हिना मैम की क्लास थी और हिना मैम आज जो है थोड़ी सी अस्वस्थ हो गई हैं, कल घूमने गई थी, ठीक है, ठंडी लग गई है, तो मैम अभी आई नहीं आज, ठीक है, तो मैम के ना होने के कारण वो क्लास आज नहीं हो पाई। अदरवाइज सीयूईटी पीजी की क्लास आपकी रेगुलर जैसे चल रही वैसी मिलेगी आपको, ठीक है। हाँ ये आंसर दे रहे हैं सारे बच्चे। आपका मृत्युंजय क्वेश्चन देख लिया, अभी मैं बाद में इसका आंसर देता हूँ। गुड इवनिंग बच्चा। आंसर हो जाएगा हॉर्टी पास्चर, सबका आंसर आ गया बिल्कुल सही। देखो भाई इसमें ना इंटीग्रेशन है, हम समझ गए दो चीजों का। जब फ्रूट ट्री आया तो हमने हॉर्टी चूज कर लिया, किसी दूसरे में दिखा हमने सब काट दिए, खत्म खत्म। पास्चर आया तो पास्चर इसमें भी है दोस्त, इसका पास्चर इसमें था, खैर हमें मतलब ही नहीं। जब पास्चर के साथ में हमने क्या रखा था, फ्रूट ट्री रखा, तो हॉर्टी के साथ में हम क्या बना लेंगे, इसे कॉम्बिनेशन बना लेंगे। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, ए आंसर यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये, shifting cultivation is practice in, shifting cultivation कहां पर प्रैक्टिस होती है? अब जल्दी से बता दो, southern hill, western hill, north Himalayan region या फिर नॉर्थ ईस्ट हिमालयन रीजन या फिर नन ऑफ these. आंसर दो जल्दी से। अच्छा पूछा जाता है, जैसे गुजरात रीजन पूछा जाए तो कह दो ऑयल सीड के लिए है। जैसे अगर पूछा जाए ट्रांस गैंगेटिक प्लेन आपका बढ़िया कल्टीवेशन आपका गेहूं का, बढ़िया गेहूं धान बढ़िया होता है, ठीक है। इसके अलावा आप जैसे जाओगे नॉर्थ ईस्टर्न में <laughs> तो क्या आ जाएगा <laughs> सर जी यहाँ तो फिर कुछ अलग ही मिलेगा, है ना। आकाश, राधे राधे भैया, बहुत अच्छे। आंसर डी बहुत ज्यादा बच्चे दे रहे हैं, कह रहे सर डी लग रहा है, सही है, north eastern Himalayan region. Shifting cultivation तो इधर की प्रॉपर्टी है, ठीक है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या है, यहाँ की प्रॉपर्टी है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलो आ जाओ, आंसर आ गया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये रहा, जल्दी से बताओ, essential nutrient require by animal, animal के द्वारा तो रिक्वायर होता है but not by the plant, plant उसे यूज नहीं करते, इसीलिए उसको क्या है हमने मान के ही नहीं रखा, क्या <laughs> उसे हमने नहीं मान के रखा इसेंशियल एलिमेंट, उसे हमने लगाया है किसमें, बेनिफिशियल, किसमें रखा है, बेनिफिशियल में रखा। बेनिफिशियल है कितने, चार, कौन कौन से आप लिख के बताना अभी, ठीक है। अच्छा यहां पर और बाकी एलिमेंट जो हमारे एसेंशियल हैं कितने, टोटल सत्रह, जब खोजे गए थे तब कितने थे, सोलह, बाद में एक कौन सा जोड़ा गया, निकिल, किसने, ब्राउन एट ऑल ने, ठीक है, ये अठारह उन्नीस सौ चौरासी। इसके बाद में हमारे सत्रह के बाद में प्लस चार कर दो, चार कौन से, चार हमारे बेनिफिशियल, चार बेनिफिशियल जोड़ दोगे तो हो जाएंगे कितने, इक्कीस, इक्कीस कौन से हो गए, कह रहे सर फंक्शनल, और फंक्शनल न्यूट्रिएंट किसने दिया था टर्म, कह रहे सर निकोलस ने, याद है ना, हाँ सर, आंसर लाओ।
गुड, आंसर क्या हो जाएगा? सोडियम, बिल्कुल सही है, सोडियम, ठीक है। आयनिक बैलेंस के लिए नॉर्मली यूज होता है, सही जवाब, बहुत अच्छे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, national bureau, national bureau of agriculture insect resource is located at, जल्दी से आंसर दो। National bureau of agriculture insect resources is located at Ahmedabad, Guwahati, Bhopal, Jaipur, Bengaluru. जल्दी से आंसर, जोश के साथ, जोश के साथ भाई। हाँ, कैम्प प्लांट को सोडियम थोड़ी जरूरत पड़ती है। पलक साहू बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। दामिनी बच्चा बहुत अच्छे। बिंद्रेश, ओकाइस, साना, अनुभव, कांता, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर दे रहे बच्चे, आंसर क्या दे रहे हैं? कह रहे हैं सर बेंगलुरु आंसर लग रहा है। सही जवाब है आप सभी का, E will be the right answer. Bengaluru जो है वहां पर हमारा जो है नेशनल एग्रीकल्चर इंसेक्ट का बना हुआ है। चलिए ब्यूरो हो गया। लाइफ साइकिल ऑफ बॉम्बैक्स, जो हमारा बॉम्बैक्स मोराई या फिर हम लोग मलबरी सिल्कवर्म बोल दो, बात एक ही है, जिसको हम लोग बॉम्बैक्स मोराई के नाम से बोलते हैं। ये कितने दिनों में अपनी लाइफ साइकिल को पूरा कर लेता है? इसकी लाइफ साइकिल कितने दिनों में पूरी हो जाती है? जल्दी से आंसर देंगे। दस से पंद्रह दिन, पंद्रह या फिर बीस से पच्चीस दिन, पैंतीस से चालीस दिन, चालीस से पचास, पैंतालीस से पचास दिन या फिर साठ से पैंसठ दिन। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, इसमें इतने क्लोज ऑप्शन दे रखे हैं ना, इसलिए ताकि एकदम से एग्जैक्ट आंसर जो आपका है वो आप पकड़ पाओ। सही देना है, नाक नहीं कटवानी है, नाक नहीं कटवानी है, अपनी भी और हमारी भी। हाँ। कनिका बच्चा बहुत अच्छे, अनुभव, पिंद्रेश, ओकाइस, दिव्या, दामिनी, आकांक्षा, नहीं भाई आकांक्षा कह रही है सर हम लगाएंगे साठ से पैंसठ, इतने दिन जी के क्या करेगा वो, इतने दिन जी के क्या करेगा। बहुत अच्छे, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा हमारा पैंतालीस से पचास दिन। क्या हो जाएगा? पैंतालीस से पचास दिन, ठीक है जी भैया, ठीक है, पाँच बजे मिलते हैं आपसे सर, ठीक है। आंसर हो गया हमारा डी, ठीक है। आ, ये इसके बाद में अगला क्वेश्चन हो जाता है हमारा ये एक वर्ड आता है लेंटिक। लेंटिक वाटर क्या होता है? देखो बहुत सारा पानी के बारे में लिखा होगा और कहेगा लेंटिक वाटर यूज हो रहा टर्म, तो लेंटिक एक वर्ड आएगा, एक आएगा लोटिक, ठीक है ना। हाँ, लोटा लुढ़कते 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 लुढ़क गया, ठीक है, कुछ ऐसा ही है दोस्ती ये। अब लेंटिक और लोटिक दोनों पानी के टर्म में यूज होते हैं। एक को बोलते हैं हम लोग रनिंग वाटर और एक को बोलते हैं स्टेशनरी वाटर, ठीक है। इसमें पॉल्यूटेड वाटर का कोई टर्म नहीं है, ये दो के लिए यूज होता है, ठीक है। अब हमें बताना है, यहां पर पूछा है लेंटिक, लेंटिक कौन सा होता है, लोटिक कौन सा होता है, जल्दी से आंसर दो। हम्म, मनीषा बच्चा गुड इवनिंग।
सोनल तिवारी बच्चा गुड इवनिंग, जल्दी से answer. Standing Narottam A answer देने वाले, कुछ बच्चे बी भी आंसर दे रहे हैं, कह रहे सर जी बी आंसर भी लग रहा है। ए वाले बहुत बच्चे हैं, कह रहे सर रनिंग वाटर, गलत। हम तो बताते ऐसे याद रखना, लोटा लुढ़कता रहता है ना, तो रनिंग वाटर को याद रखिएगा किससे, लोटिक से। लोटिक को कैसे याद करोगे, रनिंग वाटर से। और अगर कोई कहे लेंटिक तो दोस्त लेटे हैं, और लेटे हैं तो कोई चल रहा है क्या, लेटे हैं तो दोस्त रुका हुआ है ना, तो लेटा हुआ से याद कर लीजिएगा क्या, आपका स्टैंडिंग वाटर यानी रुका हुआ पानी। तो स्टैंडिंग वाटर लेंटिक हो गया, और लोटिक मतलब लोटा, और लोटा दोस्त क्या है, बिन फेंदी का लोटा कह रहे सर लुढ़कता ही रहता है, तो दोस्त वो लुढ़कने वाला यानी वो रनिंग वाटर। तो यहाँ पर आंसर हमें याद कर लेना है, क्या हो जाएगा, B will be the right answer, standing. ठीक है ना, समझ गए मेरी बात को? <laughs> कह रहे सर बिल्कुल, लोटा तो बिन पेंदी का हमने बहुत छोटे से देखा है। आंसर क्या हो गया, ठीक है चलो आ जाओ आगे। ये लो, fresh water body of the fishes is, fresh water में बॉडी जो फिश की है वो कैसे काम करेगी। हमने बहुत अच्छे से क्वेश्चन को पहले बताना है। ये पानी है, ठीक है, इसमें जो फिश है उसकी बॉडी, ये फ्रेश वाटर है, ये फ्रेश वाटर है, इसमें जो ये फिश है, अब फिश की बॉडी जो है उसके बारे में पूछा है ये कैसे काम करेगी, hypertonic, hypotonic, isotonic, para hypotonic या फिर दोनों ए और बी। क्या आंसर लगाएंगे आप, बहुत सोच लीजिए फिर आंसर दीजिए। एक बात और बता दें, फिशेस के ऊपर तुम कभी देखना, जब फिशेस को पकड़ते हैं तो दोस्त वो रपक जाती है हाथ से। कह रहे सर जी इसमें क्या होता है, इसमें स्लाइम लेयर होता है। क्या होती है, स्लाइम लेयर, और ये स्लाइम लेयर उसे प्रोटेक्ट करती है इन्फेक्शन से, और दूसरा दोस्त छोटी छोटी चीजों में फंसने से, इसलिए स्लाइम लेयर जो है नेचुरली किसके ऊपर बन जाती है, मछली के ऊपर। जब उसे पकड़ोगे ना थोड़ी सी वो रपक जाती है, कभी हाथ से पकड़ के देखा होगा तो दोस्तों क्या होती है, रपट जाती है, ठीक है। और ये क्यों होती है, क्योंकि उसके ऊपर स्लाइम लेयर होती है, और ये इसको बचाती है छोटे छोटे डेसिकेशन से, कहीं पर शॉक से, साथ साथ में इंसेक्ट और जो हमारे दोस्त ये नॉर्मल वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है इससे, और ये बहुत जरूरी चीज है, ठीक है। वैसे ही दोस्त अगर हम फिशेस की बात करें तो बच्चों ने आंसर दिए हैं सर बी हमें, और बस आपने क्या कर दिया, काम खराब कर दिया। हमने फ्रेश वाटर बोला, आपने आंसर लगाया, लेकिन हमने फ्रेश वाटर के रिस्पेक्ट में कहा बोला, हमने कहा फिश कैसे काम कर रही है, body of the fish, body जो फिश की होगी वो काम करेगी हाइपरटोनिक की तरह। कैसे, आंसर हो जाएगा ए। हमने कहा बॉडी फिश की कैसे काम करेगी, फिश की बॉडी हाइपरटोनिक रहेगी और दोस्त पानी जो रहेगा वो हाइपोटोनिक रहेगा। कंपेयर हमने किससे कराना था, साफ साफ बोल दिया हमने, इसीलिए पहले क्वेश्चन को समझना था, और हमने कहा फिश की बॉडी, फिश की बॉडी हाइपरटोनिक, ये वाला, ये वाला सांद्रता कम, इसकी सांद्रता कंसंट्रेशन ज्यादा, तो दोस्त आंसर हमारा हो जाएगा क्या, ए। समझ गए मेरी बात को? ऐसे क्वेश्चन को घुमाएगा, <laughs> ऐसे क्वेश्चन को घुमाएगा, फिर आप आके अंदर से बाहर निकल के आते हैं एग्जाम हॉल से, सर हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था, फ्रेश वाटर लिखा था, फ्रेश वाटर में मछली कैसे काम करेगी, खत्म हो जाता क्वेश्चन ही। चलो कोई नहीं, आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। ये लो जल्दी से बताओ, चीफ रेस्पिरेटरी ऑर्गन फिशेस में क्या होता है? चीफ रेस्पिरेटरी ऑर्गन फिशेस में क्या होता है? ट्रैकिया, गिल्स, किडनी, माउथ या फिर दोस्त नन ऑफ these. Answer दो जल्दी से, आंसर दो।
भूमिका कह रही रिवीजन कहां से करें? रिवीजन बच्चा अगर मेरे बैच में हो तो रिवीजन तो वहां हम करा ही रहे हैं, वहां से कर लो। अगर नहीं हो तो दोस्त हम लोग यहां पर एक चीज छोटी छोटी जैसे आपके सामने महामैराथन लेके आने वाले हैं, बस कंटिन्यूसली चलने वाली है, शुरू होने वाली है, तो वहां से आप कर सकते हो, ठीक है। तीसरा तीसरा आपके पास जो बेसिक बुक्स हैं उनसे आप पढ़ सकते हो, या फिर हम आपके लिए एक छोटा सा सेशन अभी अलाइन करते हैं, लगभग आपको साढ़े पांच बजे आज हम बताने वाले हैं कि आपको रिवीजन कहां से करना है एक्चुअली में, ठीक है। रिवीजन कहां से करना है। कल एक और लेके आने वाले हैं रिवीजन के लिए आपके लिए बेस्ट बुक का सेशन, कौन सी बुक आपके लिए बहुत अच्छी रहेंगी अगर रिवीजन करना चाहते हो। ज्यादा भी नहीं पढ़ना और कम तो करना ही नहीं है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? गिल्स। क्या हो जाएगा? गिल्स। बहुत अच्छे, सभी का आंसर सही है, गिल्स हो जाएगा। अरे तो बचपन से पढ़े हैं, ठीक है। आंसर हो गया बी। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अगर आपने सही कर दिया तो हम जान जाएंगे आपको बहुत कुछ आता है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, खुद ही नाम बता रहा है, प्रधानमंत्री के द्वारा दी गई योजना यानी सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। और मत्स्य संपदा का मतलब ऐसी संपदा जो कहाँ है, मछली यानी कि दोस्त जो संपदा के रूप में है, उसको लेके एक योजना बनाई गई थी। ये कब लॉन्च की गई थी? 5 फरवरी 2019, 5 जुलाई 2019, 20 अगस्त 2018, 21 नवंबर 2018 या फिर 10 जुलाई 2019। आंसर देने वाले को 5 रुपए का उधार पुरस्कार पक्का इस बार है भाई। आंसर लेकिन सही चाहिए। डेट में बहुत भयंकर कंफ्यूजन करेंगे आपको। ये स्कीम इतनी जरूरी है। हाँ बिल्कुल, मैं कतई नहीं कह रहा इस टाइम आप कोर्स में इनरोल करो, कतई मत करना। मैं सजेशन दे रहा हूं ना आपको, आप कोर्स मत लो इस समय, आप कोर्स आपके लिए बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अगर आप अगर कभी कुछ करना है तो दोस्त आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है, ठीक है। रिवीजन के लिए टेस्ट सीरीज लीजिएगा, बुक्स को प्रेफर कीजिएगा, और आप अगर हो सकिए अब जितना जितना आपका प्री अगर क्वालिफाई हो रहा है या नहीं, जो भी है, आप अपने आप से चीजों को करिएगा। अब इस समय बैच का कोई मतलब नहीं बनता। हम चाहते हैं आपको इतनी जल्दी में क्या ही, आपको इतनी जल्दी पढ़ा के हम नहीं चाहते कि आपके साथ गलत करें, ठीक है। आपको मैं सीधे बता दूं, मैं अगर फिजियोलॉजी के 15 लेक्चर लेता हूं तो मैं 15 में ही खत्म करना चाहता हूं। अगर मैं 5 लेता हूं, 10 लेता हूं, 10 में मेरे को अंदर से लग जाता है कि यार मैं बहुत सारी चीज़ें कहीं स्किप ना हो जाए मेरे से। और जब तक एक एक बेसिक बेसिक चीज़ें खोल के ना बताओ ना, बच्चे के दिमाग में नहीं जाती है। मुझे पता है आपने इससे पहले अगर पढ़ा होता तो आप मेरे पास नहीं आते। आप ये उम्मीद लेके आते हैं कि यार मेरे को बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, तो जब मैं आप, आप इतनी उम्मीद लेके रखते हैं मेरे से, तो यार हमारी ईमानदारी है कि मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें भी बिल्कुल कवर करा दूँ, ठीक है। तो मेरे लेक्चर्स तो बहुत वैसे रहते हैं, ठीक है। ठीक है, उधार पुरस्कार नहीं है। आंसर सभी का आया है, ई बहुत सारे बच्चों का है, ई आंसर सबसे ज्यादा है और ई आंसर एकदम गलत है, पता है तुम्हें, ई आंसर नहीं है। 21 नवंबर 10 जुलाई बच्चा तुरंत चला जाता है, क्योंकि 21 नवंबर और 10 जुलाई दोनों फिशरीज डे हैं, एक वर्ल्ड का और एक नेशनल का। हमें लगता है ये आंसर हो सकता है, लेकिन ये आंसर नहीं है। आंसर है दोस्त इसका बी, ठीक है। 5 जुलाई 2019 को ये स्कीम आती है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपको इतना कंफ्यूज करेगी, जैसे ही मत्स्य संपदा योजना देखी नहीं, हम यहां पर गिर गए आके, खत्म।
बस इसीलिए दोस्त ये क्वेश्चन डाल के लेके आए हैं, ठीक है, इसीलिए लेके आए। बढ़िया लिखेगा, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। अब बताओ प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना कब लॉन्च हुई? तो बस खत्म। <laughs> इतना क्वेश्चन खत्म। आंसर इसका क्या था? कह रहे सर पांच जुलाई। समझ गए? चलो अगला क्वेश्चन, सांभर लेक, सांभर लेक राजस्थान की है वो दोस्त, वो कैसे ओरिजिनेट हुई है उसके बारे में बताना है। ओरिजिनेटेड बाय, ये कैसे ओरिजिनेट हुई है? पहले ग्लेशियर एक्शन से, लैंडस्लाइड से, विंड एक्टिविटी से, सोल या फिर सॉइल इरोजन से, या फिर दोस्त नन ऑफ दिस से। अब पहली बार सीधे समझ गया सॉइल इरोजन से कोई लेक तो नहीं बन जाएगी, ठीक है। <laughs> अब बताओ ये ऑप्शन आपके सामने है, बढ़िया से बताना। जब राजस्थान देखा था तो थोड़ा सा आप यहाँ पर दिमाग लगा देते तो आंसर सही हो जाता। आंसर लाओ। हाँ बहुत अच्छे, बिल्कुल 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 साना बच्चा, हम सारे लेके आएंगे बच्चा, सारे लेके आएंगे आपके लिए, जितना कुछ हम कर सकते हैं हम बराबर करेंगे, ठीक है। सी आंसर देने वाले और ए आंसर देने वाले बहुत बच्चे हैं। ए आंसर को काट दीजिएगा, C will be the right answer. Wind action से आपकी क्या है, विंड सॉरी हाँ आपकी जो विंड एक्शन है, विंड एक्टिविटी है, वहां से बन के आती है हमारी कौन सी, ये आ, सांभर लेक, ठीक है। सांभर लेक राजस्थान की, ये कैसे ओरिजिनेट होती है तो याद कर लीजिएगा विंड एक्टिविटी से, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, इसका तो आंसर तुरंत मतलब फेंक ही दो जल्दी से। Little leaf of cotton, little leaf of cotton किसकी डिफिशियंसी से? हम्म जल्दी से, little leaf of cotton. Last के तीन क्वेश्चन इतने हमने हार्ड बना दिए हैं, दो तीन, मैं खुद ही सोच रहा हूँ ज्यादा हार्ड कर दिए थे आज, लेकिन मजा आएगा। पुरस्कार मिलेगा शरद, पुरस्कार तुम्हारा रखा है मेरे पास, तुम लिखते जाओ कितनी उधारी हुई है, मैं प्रॉमिस करता हूं आपकी उधारी मैं चुकाऊंगा, ठीक है। <laughs> बस तुम तुम यार पढ़ाई तो करो। आंसर जिंक दे रहे हैं और सही आंसर है बिल्कुल। लिटिल लीफ जो है हमारा किससे होता है, जिंक से होता है, बिल्कुल पेट क्वेश्चन है भैया, वही आता है। अगला क्वेश्चन ये बताओ जल्दी से, pencil strip disorder, celery vegetable जो हमारी सिलेरी है ना, उसका एक डिसऑर्डर है जिसको बोलते हैं पेंसिल स्ट्रिप, और वो पेंसिल स्ट्रिप किसकी कमी के कारण होती है, किसकी एक्सेस के कारण होती है, ये बताना आपको। इफेक्ट ऑफ इथाइलिन, इथाइलिन का इफेक्ट है, कैल्शियम की डिफिशियंसी है, फास्फोरस का एक्सेस है, या फिर बोरान की डिफिशियंसी, या फिर नाइट्रोजन की डिफिशियंसी। आंसर दे दो, आंसर दे दो भाई, हाँ जल्दी जल्दी। बहुत बढ़िया, बिंद्रेश, ओकाइस, भूमिका, पलक, श्रेया, कनिका, मनीषा, अरित्रा। अच्छा ये क्वेश्चन बताए थे, अरे तब तो बहुत बढ़िया है। सिलेक्शन के बाद, सिलेक्शन के पहले जब भी आप मेरे पास आओगे हम तुरंत आपको क्या है मिलेंगे, ठीक है।
उधारी आपकी चुकाने के लिए बराबर मिलेंगे, बाद में आओगे तो आपको उसका ब्याज भी लगा के देंगे, ठीक है। अदरवाइज कभी अगर ऐसे ही आ गए तो आपकी उधारी आपको जो है ट्रीट के माध्यम से हम कभी भी प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। आंसर क्या हो गया? आंसर सभी का सही है लगभग में, कुछ बच्चे बी लगाए हैं तो आंसर गलत हो जाता है, आंसर होगा सी, ठीक है। पेंसिल स्ट्रिप डिसऑर्डर है वो हमारा एक्सेस ऑफ जो है फास्फोरस, इसके कारण होता है। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने इससे पहले नहीं देखा होगा, हम गारंटी देते हैं भाई, ठीक है। तो ये सिलेरी, ये वेजिटेबल साइंस का क्वेश्चन आ जाता है, तो याद कर लीजिएगा सिलेरी वेजिटेबल में एक पेंसिल स्ट्रिप डिजीज है, वो फास्फोरस के एक्सेस होने के कारण हो जाता है, जिसमें उसकी पेंसिल यानी दोस्तों समझते हो ना, उसका जो स्टेम जिससे वो पत्ती निकल रही होती है वहां पर वो जो है थोड़ी सी हार्ड हो जाती है और वो ऐसे लगती है लकड़ी जैसे पेंसिल जैसी होती है, इसलिए उसे पेंसिल स्ट्रिप नाम दे देते हैं, ठीक है। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? फास्फोरस। अगला क्वेश्चन फिजियोलॉजी का सबसे बेसिक क्वेश्चन, अगर एक वर्ड आपको आता है ना तो भी क्वेश्चन सही कर देंगे, मात्र एक वर्ड से करो। बिल्कुल हरित्रा बहुत अच्छे, दिव्या, ओकाई, शरद, नरोत्तम, दामिनी, बहुत बढ़िया। कब तक तारीख पे तारीख है, ये तारीख थोड़े दिन और, और ये तारीख हम तुम्हारे फायदे के लिए देते हैं, अपने फायदे के लिए नहीं। आंसर दो भाई। Movement of water molecule from the solution the high concentration to the low concentration, ठीक है, okay, towards their lower concentration by the semi permeable, खत्म क्वेश्चन। सेमी परमेबल मेम्ब्रेन देख के आंसर को खत्म कर दीजिए। आंसर क्या हो गया? कह रहे सर बी लगा देंगे ऑस्मोसिस, बस इस वर्ड से क्वेश्चन को पकड़ लिया हमने और आंसर एकदम सही है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। चलो आ जाओ अगला question, deficiency of which nutrient onion crop increase tendency to bolting. Deficiency of which nutrient, किस न्यूट्रिएंट की डिफिशियंसी से ओनियन क्रॉप में जो हमारी टेंडेंसी है बोल्टिंग की वो बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है। बोरान, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास या फिर क्या है दोस्त कैल्शियम। आंसर दो। पोटास की स्पेलिंग थोड़ी सी गलत है तो आप सही कर लेना। <laughs> Answer A B C D E. Deficiency of which nutrient in onion crop increase the tendency of bolting. Nitrogen, बहुत अच्छे, बी आंसर देने वालों की संख्या बहुत ज्यादा है और आंसर हमने सही मान लिया, बिल्कुल बहुमत के साथ विजय हुई आपकी, ठीक है। आंसर क्या हो गया? Nitrogen will be the right answer, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है which mushroom species is mostly treated during curing medicine, ठीक है। ऑल द मेजर जो ऑयलमेंट्स हैं इसमें हम लोग बात करते हैं, तो बताओ भाई कौन सी है?
अगर मैं मोस्ट कॉमन की बात करूं, most common in world, common in world, पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा कौन सा कॉमन मशरूम है, तो एग्रिकस बिस्पोरस लगा देना, बिल्कुल मत सोचना, ठीक है, एग्रिकस बिस्पोरस, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये है हमारे सामने, मशरूम स्पीसीज जो मोस्टली हमारी क्यूरिंग मेडिसिन मेजर जो हमारे एलिमेंट के लिए यूज होती है वो कौन सी है? आंसर देंगे भाई, A B C D, A answer दे रहे हैं भाई, गजब यार, तुम्हें तो सब आता है। आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया ए, बहुत अच्छे। आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया ए। चलो मान लिया, मान लिया, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, A date was appoint approved by FAO, Food and Agriculture Organization, and endorsed by the UN General Assembly. उसने भी बहुत ज्यादा उसे क्या किया है भैया, उसे जो है इंडोर्समेंट दिया है to save honey bees. World honey bee day was celebrated on which date? किस डेट में हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं? आंसर दे दो जल्दी से बाबू भैया, जल्दी से आंसर दे दो। हाँ बिल्कुल आस्था बच्चा, अपूर्वा, अर्चना, कनिका, मनीषा, क्यूट हर्षु का गजब नाम है। हाँ बढ़िया, दीपक, साहिल, अच्छा तो आगाज में हुआ होगा। <laughs> आगाज की स्पेलिंग आगजा लिख रहा है ये बच्चा। देखो मेरा सब्जेक्ट है सर, तो जनरल में आ जाते हैं तो जनरल में खींच देते हैं, हम तो अपने सब्जेक्ट को क्या है नॉर्मल कवर करेंगे ही। आंसर क्या हो जाएगा? कह रहे सर जी 20 तारीख, बिल्कुल सही है। बी बी जो ऑप्शन है बिल्कुल सही है। 20 मई को हम लोग क्या मनाते हैं? हनी बी डे मनाते हैं, वर्ल्ड हनी बी डे मनाते हैं। कब? 20 मई को, याद रहेगा। हाँ, चलो ठीक है। क्वेश्चन ये रहा, क्रॉस पॉलिनेशन में अगर हम लोग बात करते हैं तो बहुत अच्छा इंक्रीजमेंट देता है कौन? हनी बी। अब हनी बी ये बताओ पॉलिनेशन करने में हाईएस्ट इंक्रीजमेंट किसमें देता है? मस्टर्ड में, सनफ्लावर में, कॉटन, ऑनियन या एप्पल? जल्दी से आंसर देंगे। हाईएस्ट इंक्रीजमेंट किसमें देता है? और हमने क्वेश्चन कराया कि भाई 93 94% क्या है इंक्रीजमेंट देता है, तो हमने कहा था यार क्या गजब का इंक्रीजमेंट है। याद आया कुछ? याद आया कुछ? कह नहीं सर, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और बताइए तब हम ऑनियन ऑप्शन बताएंगे, <laughs> ठीक है। बाकी बच्चों ने ऑनियन लगा दिया है, कुछ बच्चे बी सनफ्लावर के साथ चले गए, गजब भैया। आंसर क्या हो जाएगा? ऑनियन, ठीक है। बढ़िया इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है ऑनियन में। <laughs> तुमसे क्या ही बताएं, कुछ तो ऑनियन की जगह मस्टर्ड भी लगा दे रहे हैं, ऑनियन आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो आंसर हो गया हमारा डी। अगला question, Central bee research and training institute कहां पर है? Central bee research and training institute, जल्दी से आंसर दो। नासिक, पुणे, भरतपुर, भोपाल, हिसार। नासिक, पुणे, भरतपुर, हिसार, भोपाल, आंसर दो जल्दी से। Central bee research and training institute, जी आ, बोला तो पाँच बजे, पाँच बजे, ठीक है। हाँ आंसर क्या हो जाएगा भाई? डिलीवरी वाला खड़ा है बेचारा नीचे, कह रहा है सर जी आपने कहा था चार बजे ले लेंगे, हमने कहा सर हमारी क्लास थी, कह रहे सर चार बजे अब आ जाइए, चार से साढ़े चार हो गया, हमने कहा पाँच बजे आते हैं, कह रहे सर जी हम चले जाएं तो फिर आपका लिए खड़े हैं। <laughs> चलो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? पुणे, ठीक है। याद रखेंगे सारे आंसर बच्चे बी ही आंसर दिए, बहुत सही है, कोई नहीं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से बताओ, which among the following is the host plant. Host plant क्या है इरी सिल्क वॉर्म का हमारा, जिसे हम लोग क्या बोलते हो, जिसको हम लोग बोलते हो सैमिया सेंथिया, ठीक है। इसका हमें होस्ट प्लांट बताना है, जल्दी से बताओ, जल्दी से आंसर दो। A B C D, mulberry, castor, ber, Arjun या फिर दोस्त हमारा साल। और तुम्हें कल रोज, कल से सभी को, मतलब मेरी रिक्वेस्ट भी है और मेरी डांट भी है, थोड़ी सी हमारी बात भी है कि भैया हमको ना कल से लाइव चाहिए आप सभी लोगों का साथ, चार बजे से पांच बजे, ताकि हम अब जो है क्वेश्चंस की मात्रा बढ़ा पाएं। संख्या अपनी हम पचास करने का सोच रहे हैं, हमको बहुत हैवी रिवीजन देने का मन है, क्योंकि दोस्त हमको हम बस इतना चाहते हैं कि एक बार आपका क्या रिवीजन पूरा बढ़िया हो जाए, आपने जो पढ़ा है बस एक बार आप उनके सामने से निकल जाओ। अगर आपने नहीं भी पढ़ा है, अगर मेरे साथ आप जुड़ के बढ़िया से प्रैक्टिस कर लिए तो विश्वास मानो दोस्त आपका सिलेक्शन कोई रोकेगा नहीं, गारंटी देते हैं भाई, ठीक है। तो कल से लाइव जुड़ना है कल सभी को, ठीक है, चार बजे, भूलना नहीं है इस बात को। आंसर क्या है सभी का? कह रहे सर जी कैस्टर आंसर हो जाएगा, सही जवाब है B will be the right answer. Good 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 good. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा, central sericulture research and training institute, ये बताओ, वो तो पुणे में हो गई। अब हमें central sericulture research and training institute बताना है, पुत्तर में, मैसूरू में, या, या फिर हमारे मैसूर बात बेंगलुरु, या फिर हमारा तीतीबार, या फिर दोस्त गंगटोक। आंसर दो। Sericulture research and training institute, हम्म जल्दी से। कोई बात नहीं, फॉर्म नहीं भरा था। क्रैश कोर्स में हमारा टाइमिंग है आ, दो बजे से तीन बजे, दो बजे से तीन बजे उसमें पढ़ा रहे हैं हम रिवीजन में, ठीक है। हाँ उसमें भी ज्वाइन हो जाओ, जो बच्चे अपने हैं अभी जो पेड क्लासेस के वो आ जाएं। आज हमने पूरा का पूरा दो घंटे सिर्फ और सिर्फ एक चीज करी है, एक, एक घंटे, वो थी सिर्फ और सिर्फ प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर क्या हो जाएगा? बहुत सारे बच्चे मैसूर लिख रहे हैं, आंसर क्या एकदम से सही, मैसूर कर्नाटक में हमारा क्या है दोस्त, सेंट्रल सेरीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छा इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
थोड़ा सा बड़ा है लेकिन आपको बढ़िया से देखना है। क्वेश्चन की मात्रा ये है, आपको करेक्ट टर्म निकाल के लाना है, इसमें से कौन सा है वाटर सोर्स के माध्यम से, अनसैचुरेटेड, कैपिलरी का और सैचुरेटेड जोन का, तीनों में। जहां पर सैचुरेटेड होता है वहां पर क्या होता है, जहां पर अनसैचुरेटेड होता है वहां पर क्या होता है, जहां पर कैपिलरी होता है वहां पर क्या होता है। आंसर निकाल के लाओ। हम बस ये थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है नो डाउट, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। करेक्ट टर्म कहां पर है? अनसैचुरेटेड में नो डाउट एयर ज्यादा होती होगी, बिल्कुल। कैपिलरी में क्या होता होगा भाई? कैपिलरी में तो वाटर ज्यादा होता होगा, बिल्कुल। और सैचुरेटेड में, सैचुरेटेड में फिर तो सीधी बात है पानी तो होगा ही होगा, एयर तो होने की कोई चांसेस नहीं है। ऐसा ऑप्शन आपको ढूंढ लेना था यहाँ पे। अब तुम खुद बताओ इसमें से तुम्हें अगर कोई तकलीफ आ रही है, ऐसा ऑप्शन ढूंढना था जहां पर अनसैचुरेटेड का मतलब एयर ज्यादा और जहां कैपिलरी का मतलब वाटर ज्यादा और जहां पर सैचुरेटेड है यानी वहां पर क्या ज्यादा है, कह रहे सिर्फ पानी होगा वहां पे सर तो बात ही नहीं करेंगे किसकी। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए बिल्कुल सही जवाब है, जहां पर हमने बिल्कुल सही जो बता रहे थे वही लिखा था। एयर ज्यादा अनसैचुरेटेड, वाटर ज्यादा कैपिलरी, और सैचुरेटेड का मतलब सिर्फ और सिर्फ ओनली एंड ओनली वाटर। समझे ना क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है दोस्त, ये कंफ्यूज कराने वाला है। ऐसे क्वेश्चन को ना स्क्रीनशॉट लेके रख लिया करो मेरे लाल, ठीक है। चलो थोड़ा सा बड़ा question, which of the following terminology incorrect, हमने इनकरेक्ट पूछी है, थ्रेसर से ही है। अच्छा तुम्हें यार क्वेश्चन बताना भूल गए कि मेरे पास क्वेश्चन थे iffco AGT में आए हुए, मैं आपके सारे क्वेश्चन कराने का मूड में हूं बहुत अच्छे से। अगर आपने कभी करें या नहीं करें मुझे नहीं पता। इफ का इफ बार वाला iffco जो हमने अभी आपका एग्जाम एनालिसिस दिया है उसमें मैंने क्वेश्चंस बहुत अच्छे अच्छे आपके लिए जो बना के रखे थे जो आए हुए हैं। मैं एक बार और बोल देता हूं, आपको अगर पता हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो मैं खुद दिखाता हूं क्वेश्चंस क्या क्या आए थे। आ, अपना क्वेश्चन बताएंगे सिर्फ अभी हम। फर्मेंटेशन ऑफ बैक्टीरिया, फर्मेंटेशन से क्वेश्चन था बैक्टीरिया का फर्मेंटेशन, अगर आपने पढ़ा होगा तो बराबर मैंने बताया कैसे किया जाता है। शेल्टर बेल्ट का क्वेश्चन था, कह रहे थे कि बताओ एक कोई प्लांट को हमें विंड इरोजन वाटर इरोजन से बचाना है तो हम उस जो एक स्ट्रक्चर को बनाते हैं उसे हम लोग क्या नाम देते हैं, शेल्टर बेल्ट नाम देते हैं। और साफ साफ बिल्कुल एकदम परिभाषा लिखी हुई थी और कई बार हमने पढ़ाई ना, iffco AGT ने बिल्कुल ऐसा ही मेंस में पूछा, ठीक है। थ्रेसिंग, थ्रेसिंग क्या होती है तो हमने कई बार बताया, ग्रेन को डिटैच करना किससे, चाप से, ताकि अब उसे क्या करो अलग अलग कर लो, इसे थ्रेसिंग नाम देते हैं। थ्रेसिंग क्वेश्चन पूछ लिया था। गली इरोजन कई बार बताया है हमने, गली इरोजन क्या होता है दोस्त, इरोजन की एक तीसरी स्टेज जहां पर हम लोग सीथ के बाद में रिल, ठीक है, पहले हमारी जो होती है स्लैश इरोजन, फिर सीथ इरोजन, फिर हमारी रिल, तो जो वो बढ़ के जाती है आगे जिसमें गली हो जाती है, जिसमें दोस्त पानी अच्छे से क्या हो जाता है बहता है। पूछा था जिसमें पानी अच्छे से बह लेता है वो हमारा कौन सा इरोजन है, और ऑप्शन में दोस्त क्या था, गली ही ऑप्शन में था, रिल इरोजन ऑप्शन में ही नहीं था। आंसर क्या हो जाएगा उसका, गली इरोजन। ये ऑप्शन आपके, ये आंसर था, ठीक है। अच्छा अभी और दिखाते हैं बाबू मेरे, एक क्वेश्चन था आपका स्टेमेन से, ठीक है, स्टेमेन से पूछा था कि मेल स्ट्रक्चर जो होता है प्लांट में वो कौन होता है। तो दोस्त स्टेमेन हमें मालूम है मेल स्ट्रक्चर होता है, क्वेश्चन आया हुआ था, जिसने दिए हैं आपको बहुत अच्छे से पता होगा। क्वेश्चन था पानी को और हार्मोन्स को प्लांट में कौन से टिश्यू लेके जाते हैं, ऑप्शन में जाइलम फ्लोएम भी था। अब आंसर बता दो क्या था। कह सर ये आंसर जाइलम होगा। बिल्कुल सही कह रहे हो दोस्त, इतना सरल पेपर था। और तुम मेंस की बात कर रहे हो ना, अभी आईबीपीएस का देके जाओगे ना, और अगर एक क्वेश्चन इस क्लास से बाहर आ जाए ना, एक क्वेश्चन, तो दोस्त आके लिख दीजिएगा सारी क्लासेस में कमेंट पे कि सर जी आपका पढ़ाया हुआ नहीं फंसा। मैं नब्बे परसेंट की तो गारंटी लेता हूं, नब्बे परसेंट इसी क्लास से, चार बजे वाली से, चार बजे वाली क्लास से नब्बे परसेंट, ठीक है। जाइलम से क्वेश्चन था, ठीक है। और बाकी हमारा नहीं है बाकी, और हमने क्वेश्चन के वो कराए थे, वो तो हमने आकाश सर को क्वेश्चन बताए सारे सारे उन्होंने किया बढ़िया से, कोई नहीं, आपने अगर देखा होगा तो आपको पता होगा। यहाँ पर आंसर जो बच्चे दे रहे हैं आंसर हो जाएगा क्या, डी, वो गलत है। Cleaning efficiency ratio of clean grain का नहीं होता है जो हमारा, ये याद रख लेना। लेकिन थ्रेसिंग एफिशिएंसी बिल्कुल सही है, फीड रेट की जो डिफिनीशन लिखी सही है, आपकी जो कॉन्केव क्लियरेंस का डिफिनीशन लिखा है सही है, और क्लीन ग्रेन का आप डेफिनेशन लिखा ठीक है। इसको आप क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। सारे डेफिनेशन को हमने एक साथ लिखा है, गलत डेफिनेशन एक हमारी कौन सी है, डी ऑप्शन है यहाँ पर, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, जल्दी से आंसर दो। Nutrient playing significant role in the symbiotic nitrogen fixation. Symbiotic nitrogen fixation जो हमारा लेग्यूमिनस क्रॉप में होता है, ठीक है, जिसमें लेग्यूमोग्लोबिन क्या होता है, इन्वॉल्व होता है, उसमें कौन सा एलिमेंट रिक्वायर्ड है, ए बी सी डी, जल्दी से आंसर दो, ठीक है। स्टार्ट के पंद्रह मिनट, हाँ नहीं चला तो कोई दिक्कत नहीं, अगर पंद्रह मिनट सिस्टम नहीं चला तो तुम्हें एक घंटा टाइम मिला ना, तुम्हें तो कोई दिक्कत नहीं है। सौ क्वेश्चन ही आए, बच्चों के साथ बहुत प्रॉब्लम हुई, लेकिन हाँ दे तो लिए। भाई हम गारंटी देते हैं, अगर किसी का पेपर दे के आना ibps afo, हम एनालिसिस कराएंगे आपकी, और खुद देखना आपकी भाई हमारा नब्बे परसेंट इस क्लास से था कि नहीं था। क्वेश्चन फॉर्मेट अगर एक भी बदल जाए तो बताना, तरीका बदल जाए कोई बात नहीं, लेकिन भैया वो क्वेश्चन नहीं बदलेगा। आंसर सी है, बिल्कुल सही, मॉलिब्डेनम, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है concept of farm mechanisation. Farm mechanisation का मतलब क्या होता है, मैकेनाइजेशन को इंक्रीज करना, मशीनीकरण को इंक्रीज करना, मॉडर्नाइजेशन की ओर बढ़ना। To apply the principle of engineering and technology to the agriculture, जो हमारा ऑपरेशंस है, in the better way to increase the final yield, ठीक है। Which one of the following consider as the mechanical aid, किसको आप जो है मैकेनिकल एड्स के रूप में बोलेंगे, इंजन्स को, पावर टिलर को, हैंड टूल, ट्रैक्टर या फिर सारे के सारे। आंसर दो, आंसर लाओ।
मेरे पास सारे क्वेश्चंस हैं। हाँ आकाश तो यार ओके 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 <laughs> मैं भूल गया, आकाश तो मेरे पास बैठा हुआ था। कांता, दामिनी, अपूर्वा, कनिका, बिंद्रे, सही आंसर, आंसर सभी का सही है, बहुत अच्छे। आंसर हो जाएगा क्या? ई। सारे के सारे जो दिख रहे हैं ना, ये क्या है? मैकेनिकल एड्स ही हैं। बहुत अच्छे, आंसर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छे, अब जल्दी से हमें स्कोर शेयर करना है। आपने थर्टी में से कितने क्वेश्चन आज कर लिए हैं, जल्दी से स्कोर शेयर करो। आज के क्वेश्चन कठिन नहीं थे बिल्कुल भी, मैंने बिल्कुल लेवल का बना के रखा है। अब हम ज़्यादा टफ भी नहीं करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा सरल भी नहीं, मीडियम पेपर आपके सामने लेके चलेंगे, इजी टू मॉडरेट, मॉडरेट और हार्ड में जाएंगे तो आपके मात्र पांच क्वेश्चन, ठीक है, ऐसा करेंगे। अब हम इजी क्वेश्चन आपके लगभग पांच रखेंगे, बाकी सारे मॉडरेट रखेंगे, पांच इजी पांच हमारे हार्ड, और इसके अलावा बीस क्वेश्चन कैसे रहेंगे मॉडरेट लेवल के, जिसे आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। हाँ, कितने क्वेश्चन हुए हैं जल्दी से बता दो, जल्दी से सभी लोगों को शेयर करना है। अच्छा सुनो मेरी बात, अगर आप टेस्ट सीरीज में आज इनरोल करते हो तो कर लीजिए, क्योंकि test series prime test pack जो है वो आपका इस समय 27% ऑफ है, और वो भी डबल वैलिडिटी 80 मतलब कि दो साल की वैधता के साथ। टेस्ट सीरीज में अभी इनरोल करना बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। ई बुक्स आपकी जो है अभी आ जाएंगी और नहीं आ रही हैं तो उनके बाद फिर आप ई बुक पे कल से फिर आप इनरोल करिएगा। लेकिन अभी आपको क्या इनरोल करना है अगर टेस्ट सीरीज में, तो मैं आपको बता देता हूं प्राइमरली जो आपको टेस्ट सीरीज है कैसे मिलेगी। adda247 का मोबाइल एप्लीकेशन अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया आपने, कर लीजिएगा। करने के बाद आपको जैसे आप खोलेंगे ये इंटरफेस आपके सामने खुल के आता है। सिंपली ऑल कोर्सेज को सिलेक्ट करिएगा, गवर्नमेंट जॉब एग्जाम को सिलेक्ट करिएगा, एग्रीकल्चर को सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे आए all courses, government job exam agriculture select कर लिया। महापैक को खोलिएगा, महापैक लेना नहीं है, अगर चाहें तो ले सकते हैं इस समय। महापैक पे डबल वैलिडिटी 80% ऑफ है। देखो दोस्त, अगर आप वाई सात सौ तिरासी ए कोड लगाओगे तो इस समय आपको महापैक जो है ये दिख रहा है ना, वाई सात सौ तिरासी ए कोड के साथ में, ये आपका एक साल का नहीं है, पहली बात देखो बारह प्लस बारह, दो साल के लिए मिलेगा। सारे लाइव क्लासेस उसमें मिलेंगे जितने भी है, एक्सेप्ट नेट, जेआरएफ और सीयूईटी, ठीक है, ये आपके छोड़ के बाकी सब आपको यहां पर क्या मिल जाएगा, जितनी भी चीजें हैं सारी टेस्ट सारे सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। मात्र जब आप इसमें कॉइन्स को यूज करोगे तो ये six hundred six thousand eighty rupees का पड़ेगा। अगर आप वाई सात सौ तिरासी ए कोड के साथ लेते हैं तो इसको आप ले लेंगे। दूसरा, जो बच्चे चाहते हैं टेस्ट सीरीज में इनरोल करना, तो देखो उसी के नीचे वहां पैक के नीचे ही आओगे, ये दिख रही ना प्राइम टेस्ट सीरीज, इसमें इनरोल कर लीजिए आप। ये इसलिए हम कह रहे हैं भाई, ये आपको जितने की दिख रही है इसमें बहुत कम हो जाएगा। जैसे आप इसमें एग्जाम्स की कवर की बात करते हो तो iffco, S R B, NABARD, state agriculture exam, O P S C, C U E T P G, MahaPack में F S S I, F C I manager, सारे के सारे आपके एग्जाम्स कवर हो जाएंगे। IBPS AFO भी है। वाई सात सौ तिरासी ए, जैसे Y seven eight three S, sorry sorry, जब भी आप टेस्ट सीरीज या ई बुक में एनरोल करते हैं तो यस लगाते हैं, और यहां पर आपको 27% ऑफ दिख जाएगा।
ठीक है, Y seven eight three S लगाने के बाद ये आपको जितने की दिख रही है ना 400, लेकिन जब आप कॉइन्स को यूज करोगे तो आपकी 390 के समथिंग आ जाएगी। ये आपकी दो साल के लिए रहने वाली है। जितनी भी टेस्ट सीरीज हैं और जितनी भी आती रहेंगी सब इसमें क्या होती रहेंगी, इंक्लूड होती रहेंगी। तो दोस्त आपको इसमें क्या इनरोल कर लेना है टेस्ट सीरीज, इसलिए क्योंकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है। ठीक है, बहुत अच्छे। हर्षु के 24 हुए हैं, बिंद्रेश के 22, अर्जुन के 26, बहुत अच्छे, अपूर्वा 25, बहुत अच्छे यार, तुम लोग तो मतलब क्या ही कहर करने वाले हो <laughs> आने वाले टाइम में। गुड, लव यू ऑल, ख्याल रखिए अपना। कल से फिर लाइव जुड़ना है आपको, कितने बजे? इतने बजे, 4 बजे, ठीक है। Bye bye, take care, love you all, अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई करते रहिए।